बाल मनोविज्ञान की इस कक्षा में आप सभी का फिर से स्वागत है। हम बाल मनोविज्ञान के अंतिम छोर में पहुंच चुके हैं। कल की कक्षा में हम सीखना और अर्जन को समझ रहे थे। साथ ही अब चूंकि आपका बाल मनोविज्ञान के लिए जितने महत्वपूर्ण टॉपिक हो सकते थे वो हम कवर कर चुके हैं। अंतिम छोर इसलिए क्योंकि इसके बाद आपके कुछ हम क्वेश्चंस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। क्योंकि हम लोग पिछली कक्षा में क्या देख रहे थे, टॉपिक प्लस क्वेश्चन। जैसे ही हमारा टॉपिक हो रहा था हम क्वेश्चन देख रहे थे, और बाल मनोविज्ञान की दृष्टि से और भी जो आपके महत्वपूर्ण टॉपिक हो सकते हैं कल वो हम क्वेश्चन के माध्यम से समझ लेंगे। आज की कक्षा के बाद आपकी एक दो कक्षा और लगेगी, उसके बाद आपका बाल मनोविज्ञान कंप्लीट हो जाएगा आपके Hostel Warden के लिए। चलिए कल हम जो पढ़ रहे थे एक बार उसका रिवीजन कर लेते हैं। कल हम अधिगम और अर्जन देख रहे थे, अर्थात लर्निंग एंड एक्विजिशन। अधिगम क्या होता है, इसमें थ्योरी आपको रटने की जरूरत नहीं है। आपका जो अधिगम और अर्जन है ये ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको चीजों को ज्यादा समझना है। अधिगम मीन्स होता क्या है, सीखना, अर्थात लर्निंग। अर्जन मीन्स क्या होता है, ग्रहण करना, किसी भी चीज को एक्वायर करना। तो ये लर्निंग और एक्विजिशन होता है। हम लोग अधिगम क्या होता है उसका डेफिनेशन देख रहे थे, अर्थात लर्निंग के बारे में समझ रहे थे कि लर्निंग होता क्या है। तो हमने देखा था अधिगम की विशेषताओं को समझा था कि आपकी क्या-क्या विशेषताएं होंगी। अधिगम में हमने पहली विशेषता देखा था कि अधिगम या सीखना एक क्या है, आजीवन सतत प्रक्रिया है। मतलब सीखना हमारा लाइफ टाइम चलने वाला प्रोसेस है। निश्चित रूप से हम विभिन्न प्रकारों से चीजों को हमेशा सीखते रहते हैं, तो ये सतत चलने वाली प्रक्रिया है, ऐसा इसमें कुछ है नहीं। अगर आप अधिगम और अर्जन में फर्क समझ लेते हैं तो आपका टॉपिक क्लियर हो जाएगा, फिर आपको एकदम परेशान होने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन आपको कैसे फंसाएगा, निश्चित रूप से क्वेश्चन ऐसे फंसेंगे, सीखना और आपके अर्जन में थोड़ा सा आप लोगों को डिफरेंस समझ में नहीं आएगा। कहाँ पर नहीं समझ में आएगा, बस इतना याद रखिएगा, सीखना जो होता है उसके लिए आप एकदम एकाग्र रहते हैं, किसी चीज के लिए आप अलर्ट रहते हैं। लेकिन जो अर्जन होता है वो आप क्या करते हैं, ऑटोमेटिक सीखते हैं। माना जाता है कि सीखना जो होता है उसके लिए हम सक्रिय होते हैं, लेकिन जब अर्जन की प्रक्रिया होती है उसमें हम सक्रिय नहीं होते हैं। उसमें हम जिस स्थिति में रहते हैं, जिस कंडीशन में रहते हैं, उस कंडीशन में चीजों को समझते हैं, ग्रहण करते हैं। जैसे क्या होता है कि हमारे कोई पेरेंट्स है, हम उनका क्या कर रहे हैं, स्लीपर पहनते हैं, तो हम उनका नकल कर रहे हैं। वैसे तो नकल और अर्जन में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, पर नकल के माध्यम से ही हम क्या करते हैं, चीजों को अर्जित करते हैं, ग्रहण करते हैं। इवन नकल के माध्यम से ही हम चीजों को सीखते हैं। लेकिन अगर हम किसी चीज का ध्यानपूर्वक नकल कर रहे हैं तो वहां पर सीखना होता है। लेकिन हम खेल खेल मन में, खेल खेल कर उस चीज को कर रहे हैं जाने अनजाने में, तो आपका अधिग्रहण होगा या आपका अर्जन होगा। अर्जन मीन्स ग्रहण करना।
चलिए, विशेषताओं को तो हम देख चुके थे, इमेज के थ्रू हमने और अच्छे से इसे समझा था। आगे देखते हैं, ये सारी चीजें हैं जहां हम सीखते रहते हैं, चाहे वो फैमिली हो, परिवार हो, दोस्त हो, मित्र हो, समाज हो, हर जगह हम सीखते रहते हैं। चाहे किसी व्यक्ति की मृत्यु क्यों ना हो जाए, उससे भी हमें सीख मिलती है। सीखना मीन्स हम कहीं पर भी जिस चीज का ज्ञान ग्रहण कर रहे हैं वो भी सक्रिय रूप से। बस आज हम क्या करेंगे, आज हम इसके प्रकार को समझेंगे, टाइप्स ऑफ लर्निंग देखेंगे। ये सारी चीजें हमारी हो चुकी थी, अगर आपने कक्षा नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिएगा। और क्या सीखना उद्देश्यपूर्ण और लक्ष्य उन्मुख होता है। निश्चित रूप से हमने कल देखा था कि सीखना क्या होता है, वो हमें किसी उद्देश्य के लिए हम उस चीज को करते हैं। जैसे अगर हम गाड़ी चलाना सीखना चाहते हैं तो उसके उद्देश्य क्या है। अगर हम कोई चीज पढ़ रहे हैं, याद कर रहे हैं, सीखने का प्रयास कर रहे हैं, तो उसका लक्ष्य क्या है कि अपना ड्रीम पूरा करना। तो सीखना हमें क्या करता है, उद्देश्य वाला बनाता है और लक्ष्य निर्धारित करने वाला बनाता है। आप इस इमेज के थ्रू मैं आप लोगों को समझा रही थी कि अगर कोई बच्चा कोई चीज सीख रहा है या कर रहा है, केवल बच्चा ही नहीं, कोई भी व्यक्ति अगर कोई चीज सीख रहा है, कर रहा है, तो उसके पीछे क्या होता है, उसका उद्देश्य और लक्ष्य शामिल होता है। ये एकदम व्यवहारिक विषय है, इसलिए हम इस पर ज्यादा क्या कर रहे हैं, थ्योरी या रटने वाला काम नहीं कर रहे हैं। सीखना क्या होता है, खोज पर भी आधारित होता है और हमारे अनुभव पर भी आधारित होता है। ये सारी चीजें हम कल देख चुके थे। चलिए देखते चलेंगे, इससे आप लोगों को चीजें क्या होगा, क्लियर होगा। चलिए, भाषा अधिगम। अधिगम तो हमने देख लिया, अधिगम का मतलब सीखना होता है। एक बार हम भाषा अधिगम और भाषा अर्जन को समझेंगे। देखिए, एक छोटा सा अंतर होता है भाषा अधिगम और अर्जन में। क्या अंतर होता है, यहाँ से आपके सवाल बनते हैं। अधिगम डायरेक्ट सवाल नहीं करता है, लेकिन भाषा अधिगम और भाषा अर्जन से आपके सवाल बनते हैं कि क्या फर्क होता है। याद रखिएगा, हम घर में जिस भाषा का प्रयोग करते हैं, जो एक बच्चा जन्म लेता है और वो जिन भाषा का प्रयोग करता है, वो उसका क्या होता है, भाषा अर्जन होता है। क्योंकि हम उसको बैठा के तो नहीं सिखाए होते हैं कि तो आप इस तरह से बातें करो, आप इस तरह के भाषा का प्रयोग करो, बिल्कुल नहीं। हम अगर छत्तीसगढ़ी बोली में बात करते हैं तो बच्चा छत्तीसगढ़ी बोलता है, अगर हम इंग्लिश में बात करते हैं तो वो बच्चा इंग्लिश में बोलता है, हिंदी में करते हैं तो हिंदी में करता है। तो चीजों को क्या कर रहा है, सीख नहीं रहा है, वो भाषा को सीख नहीं रहा है, बल्कि भाषा को क्या कर रहा है, ग्रहण कर रहा है। तो ये हो गया आपका भाषा हम कह सकते हैं इसको भाषा अर्जन। ये आपका क्या हो गया, भाषा अर्जन। लेकिन अगर हम भाषा अधिगम की बात करें तो आपका जो सेकेंड लैंग्वेज होता है, थर्ड लैंग्वेज होता है या जो भी लैंग्वेज होता है, आप जिस भाषा को नहीं जानते हो लेकिन अगर आप उसे जानना चाहते हो, उसे जानने के लिए आप सक्रिय रूप से उसे क्या करते हो, उसका प्रैक्टिस करते हो, उसे सीखने का प्रयास करते हो। जैसे मान लीजिए आप स्कूल में क्या करते हैं, इंग्लिश, इंग्लिश का क्या रोल मानते हैं हम, हमें लगता है कि अगर हमें इंग्लिश बोलना है तो हमें टेंस पता होना चाहिए, हमें वर्ब पता होना चाहिए। होता है ना, आप लोग अक्सर देखते होंगे कि आप टेंस पढ़ते हैं, आप उसमें पास्ट फ्यूचर टेंस पढ़ते हैं, करता था को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, करती है या कर रहा है, इस तरह की चीज़ों को हम लोग क्या करते हैं, प्रॉपर ग्रामर के रूल से सीखते हैं। तो वो भी क्या एक प्रकार का लैंग्वेज है, तो वो भाषा अधिगम हो गया, अर्थात भाषा अधिगम मीन्स आपका लैंग्वेज लर्निंग हो गया। तो बस इतना ही आप लोगों को समझना है कि भाषा अधिगम में हम किसी ग्रामर या किसी और माध्यम से या सक्रिय रूप से या स्कूल में हम क्या करते हैं, उसको सीखते हैं, और आपका जो भाषा अर्जन होता है इसमें हम भाषा को ग्रहण करते हैं। दूसरी चीज ये याद रखिएगा, आपका जो भाषा अधिगम होगा वो हमेशा आपका सेकेंड लैंग्वेज होगा, लेकिन आपका जो भाषा अर्जन होगा वो हमेशा फर्स्ट लैंग्वेज होगा। फर्स्ट लैंग्वेज मीन्स आपका स्थानीय भाषा, आपके घरों में बोले जाने वाला भाषा, आपका मदर टंग। लेकिन ये जो भाषा अधिगम होगा ये आपका उर्दू, फारसी, इंग्लिश, कोई सा भी ऐसा लैंग्वेज हो सकता है जिसके बारे में आपको जानकारी नहीं थी पर आपने बैठकर प्रॉपर वे पे इसे सीखा है। क्लियर हुआ भाषा अधिगम और अर्जन। आगे बढ़ते हैं, हम पढ़ने वाले थे टाइप्स ऑफ लर्निंग। तो टाइप्स ऑफ लर्निंग कई प्रकार के होते हैं। हमारा जो लर्निंग होता है, हमारा जो सीखना होता है वो कई आधारों पर होता है। मोटर लर्निंग होता है आपका, वर्बल लर्निंग होता है और कॉन्सेप्चुअल लर्निंग होता है, डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग होता है, लर्निंग ऑफ प्रिंसिपल्स होता है आपके, मतलब सीखने के सिद्धांत होते हैं, और प्रॉब्लम सॉल्विंग, आप अगर कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो तो उसमें भी आप चीजों को क्या करते हैं, सीखते हैं। और सीखना कोई बड़ा टॉपिक नहीं है, आप अपने आसपास ही देखिए, आज आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप भी क्या कर रहे हैं, ध्यानपूर्वक वीडियो को देखकर कुछ ना कुछ सीख रहे हैं। कुछ ना कुछ का मतलब क्या कर रहे हैं, आप बाल मनोविज्ञान से संबंधित चीजों को समझने का प्रयास कर रहे हैं। किसके द्वारा? कॉन्सेंट्रेट होकर आप उसे समझने का प्रयास करें। जब आप किसी चीज में एकाग्र होकर अपना दिमाग एक जगह कॉन्सेंट्रेट करके सीखते हैं तो वहां पर क्या होता है, आपका लर्निंग होता है। आगे बढ़ेंगे, सबसे पहले बात करें हम मोटर लर्निंग। मोटर लर्निंग सिर्फ इतना जानिए, मोटर लर्निंग का मतलब क्या होता है कि आपके शारीरिक गतिविधियों से संबंधित होता है, अर्थात चलना, दौड़ना, फाइट करना या स्विमिंग करना या आपका ड्राइविंग करना, जहां पर आपका मसल्स का प्रयोग हो रहा है तो वहां पर क्या होगा, आपका मोटर लर्निंग होगा। ठीक है, क्योंकि निश्चित रूप से हम अपने शारीरिक क्रियाओं के द्वारा भी चीजों को सीखते हैं, तो ये आपका एक प्रकार कौन सा हो गया, मोटर लर्निंग हो गया। यहाँ ध्यान दीजिएगा, Most of our activities in day to day life refer to motor activities, example walking, running, driving, climbing. It's all these activities involve muscular coordination. ठीक है, क्या होता है आपका कोऑर्डिनेशन, इसको हम देखते हैं। सबसे पहले हमारा रनिंग करना हमने देखा, दौड़ना, फिर आपका चलना। अच्छा, ये आपका रनिंग हो जाएगा, इसमें बच्चा क्या कर रहा है, दौड़ रहा है। इसमें बच्चा क्या कर रहा है, आराम से चल रहा है। तो भी तो बच्चा कुछ ना कुछ सीख रहा है ना, अपने आसपास चलते हुए चीजों को देख रहा है। यहाँ पर आपके मसल्स का प्रयोग हो रहा है, चलते हैं तो हम मसल्स का प्रयोग करते हैं, दौड़ते हैं तो मसल्स का प्रयोग करते हैं, तो इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, मोटर लर्निंग कहते हैं। अगला, कोई ड्राइविंग कर रहा है, निश्चित रूप से आप हाथों का प्रयोग कर रहे हैं, तो क्या हो रहा है यहाँ पर आपके मसल्स का प्रयोग हो रहा है, तो ये भी क्या एक प्रकार का मोटर लर्निंग का एग्जाम्पल है। दूसरा, आप अगर किसी पहाड़ी क्षेत्र में भी पढ़ रहे हैं, आप रस्सी पकड़कर चल रहे हैं, आप पैरों का प्रयोग कर रहे हैं, निश्चित रूप से आपके मसल्स का अधिक से अधिक प्रयोग हो रहा है। आप ऐसे समझ सकते हैं कि जहां पर आप शारीरिक गतिविधियों के माध्यम से कोई चीज सीख रहे हैं तो वहां पर आपका क्या होगा, मोटर लर्निंग होगा। अगला है आपका वर्बल लर्निंग। इसमें क्या होता है, आपके बोलने से संबंधित होता है। बोलना मतलब ऐसा है आपका कि सिर्फ आप मुंह से नहीं बोलेंगे, आप अगर किसी भाषा को वर्बल तरीके से सीखते हैं, मान लीजिए अगर कोई आपको क्या कर रहा है, जैसे हम ब्रेल लिपि, ब्रेल लिपि की बात करते हैं, हम लोगों ने ब्रेल लिपि के बारे में भी पढ़ा था। अगर बच्चा क्या करता है, अगर वो इशारों से, ठीक है, हम इस तरह से बात करते हैं, अभी चुप हैं, इस तरह हम क्या कर रहे हैं, इशारों से बात कर रहे हैं, ठीक है, इशारों या ये कह सकते हैं, ये निशान भी हो सकता है हमारा, हम किसी तरफ इशारा कर रहे हैं तो ये भी एक हमारा लैंग्वेज हो गया, चुप रहकर, या तो हम इशारा कर रहे हैं, इस तरह की बातें बता रहे हैं, ठीक है, हाथों का प्रयोग कर रहे हैं, बिना चुप रहे, बोल कर हम क्या कर रहे हैं, सीख रहे हैं। अगर हम किसी को बोल रहे हैं तो सीख रहे हैं, कोई व्यक्ति लिसन कर रहा है, सुन रहा है तो सीख रहा है। इसके अलावा आप क्या कर रहे हैं, डायग्राम दिखा रहे हैं। डायग्राम हम क्या करते हैं, बोल कुछ नहीं रहे हैं। आप प्रेजेंटेशन देख सकते हैं, जैसे मैंने प्रेजेंटेशन, तो यहाँ पर भी क्या आपको इमेज दिख रहा है, तो ये भी हमारे लैंग्वेज का एक क्या है, प्रकार है। भाषा सीखना या बोलना का मतलब सिर्फ आपका मौखिक रूप से नहीं हो सकता, आपका वो लिखित रूप में भी होता है, आप उसमें साइन का भी प्रयोग करते हैं, डायग्राम का भी प्रयोग करते हैं, इशारों का भी प्रयोग करते हैं। तो ये आपका क्या होता है, भाषा होता है, भाषा लर्निंग होता है, भाषा सीखना होता है। आप देखते होंगे जब ब्रेल लिपि बच्चे को नहीं आता तो उसे प्रॉपर क्या किया जाता है, ब्रेल लिपि, ब्रेल पद्धति जो क्या होता है, जो देख नहीं सकते उनके लिए होता है, तो उन्हें भी इस तरह का भाषा सिखाया जाता है। अगर भाषा का मतलब केवल बोलना ही होता तो आज शायद जो भी बच्चे सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, बोल नहीं सकते, तो शायद उनके पास भाषा ही नहीं होती। पर हमारे पास वर्बल तरीके से सीखने के कई तरीके हैं, तो बस ये उसी चीज को समझा रहा है। This types of learning involves The language we speak, the communication maths, uh, methods we types adopt, example signs, pictures, symbols, words, sounds. It's या are the tools used in the activities that promote this of learning. वही बात कर रहा है कि हम इन सब चीज़ों का प्रयोग करते हैं, आपके साइन का प्रयोग करते हैं, पिक्चर्स का यूज करते हैं, सिंबल्स का यूज करते हैं, वर्ड्स, हम वर्ड्स यूज करते हैं, साउंड जो हमें सुनाई देता है, तो इन सब के माध्यम से ही हम क्या करते हैं, सीखने का प्रयास करते हैं। तो ये क्या है आपका एक प्रकार का सीखना है। अगला टाइप है आपका कॉन्सेप्चुअल लर्निंग। कॉन्सेप्चुअल का मतलब क्या होता है ना, इसमें हम किसी चीज का कॉन्सेप्ट जब क्लियर करते हैं, इसमें हम तर्क ज्यादा लगाते हैं। हम आप देखते होंगे तर्क आप किसमें ज्यादा लगाते हैं, आप मैथ्स जैसे सब्जेक्ट में लगाते हैं, आप रीजनिंग में ज्यादा लगाते हैं, या आपसे कोई पहेलियां करता है, तो ये भी क्या हुआ, एक प्रकार का सीखना हुआ। ये भी आपका किसी सीखने के माध्यम तक हमें ले जाता है। लैंग्वेज सिखाता है और सीखना तो निश्चित रूप से होता है। सीखना कई तरीके से होता है, चाहे आपका वो वर्बल तरीके से हो, चाहे वो रीजनिंग तरीके से हो, चाहे वो मौखिक रूप से हो, चाहे जिस तरीके से ही हो। और ये सारा चीज कहाँ पर सेंटर्ड होता है, आपके लैंग्वेज में। और लैंग्वेज तो कैसे भी हो सकती है, हमने देखा। ठीक, ध्यान दीजिएगा, in this form of learning we require higher order mental process like thinking. Thinking means सोचना। हमारा सोचना भी हमारे लर्निंग को, हमारे सीखने को क्या देता है, बढ़ावा देता है। हमारे अधिगम, अधिगम का ही मतलब क्या होता है, सीखना। हमारे अधिगम और सीखना को क्या देता है, ये बढ़ावा देता है। दूसरी चीज रीजनिंग। बिल्कुल आप लोग देखते हैं आजकल, आप जो भी कंपटीशन वाला एग्जाम देते हैं उसमें आप देखते हैं जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं घुमावदार, घुमावदार मीन्स लॉजिकल वाले, उसे हम रीजनिंग कहते हैं। आप ब्लड रिलेशन देखते हैं और आप पजल्स वगैरह देखते हैं, तो ये सारे क्या होते हैं, आपकी रीजनिंग में होते हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड कोई क्वेश्चन होते हैं, तो ये सारे चीजें क्या करते हैं, हमें सीखने को बढ़ावा देते हैं। With the use of this child learners different concepts which helps in reasoning, sorry, recognization, uh, recognizing and I, uh, first identifying आपका थिंकिंग या थिंग्स। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर हम चीजों को क्या करते हैं, सीखते हैं। तो जहां पर आप तर्क लगा रहे हैं या रीजनिंग वाले सवाल कर रहे हैं, वहां पर भी आपका सीखना है। सीखना कोई आपका, मैंने फिर से कहा, कोई बड़ा टॉपिक नहीं है। आप डेली लाइफ में सीखना चीजों को समझ रहे हैं। बस हमें प्रकार समझना था कि हम सीखते किस किस प्रकार से। तो हमने देखा बोलकर हम सीखते हैं, इशारों से सीखते हैं, ठीक, जिसे हम वर्बल ऑल ओवर पढ़ रहे थे। हम तर्क लगाते हैं और हम क्या करते हैं, हम किसी चीज को, हमने एक प्रकार और कौन सा देखा, हम चलकर गतिविधियों के माध्यम से भी सीखते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, एक प्रकार से सीखना हो गया। सीखने में आपका जो सवाल बनेगा वो भाषा सीखना या भाषा अधिगम होगा या सिंपली सीखना होगा। सवाल आपके ज्यादा टफ नहीं बनेंगे यहाँ से। कल जब हम इसका सवाल देखेंगे तो आप लोगों को और हो जाएगा। स्टेजेस ऑफ लैंग्वेज एक्विजिशन, अब यहाँ पर क्या है आपका स्टेज है। अगर हम लैंग्वेज एक्विजिशन की बात करें तो लैंग्वेज एक्विजिशन क्या है, तो मैंने आपको बताया कि जो आपका लैंग्वेज एक्विजिशन होता है, भाषा अर्जन होता है, वो एक नेचुरल वे पे होता है। इसमें व्यक्ति को कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है, व्यक्ति को ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता है, दिमाग को स्थिर नहीं करना पड़ता है, दिमाग को सक्रिय नहीं करना पड़ता है। वो खेलते खेलते भी कुछ भी करते हुए वो क्या करता है, एक्वायर कर लेता है, अर्जन कर लेता है। किसे अर्जन कर लेता है, अपनी भाषा को, जो आसपास भाषाओं का प्रयोग किया जाता है उसे। तो ये क्या हो गया आपका लैंग्वेज एक्विजिशन हो गया। The development of the first language in children takes place through various stages as discussed below. देखिए कई इसके वो हैं, आप ऐसे देख सकते हैं कि जब बच्चा क्या होता है, छोटा होता है, आप देखते होंगे। अब भाषा अर्जन, बच्चा भाषा अर्ज, अर्जित कैसे करता है, तो ऐसे देखिएगा कि आप इस इमेज के द्वारा देखिएगा, आप थ्योरी पे अभी मत जाइए। ये छोटा बच्चा है, ये क्या कर रहा है, रो रहा है। तो अभी ये अपनी भाषा को किसके द्वारा, रो कर प्रकट कर रहा है। तो ये भी एक प्रकार का क्या अपने भाषा को बता रहा है। तो क्योंकि अभी बच्चा बोल नहीं सकता, क्योंकि इसका इतना डेवलप ही नहीं हुआ है, तो ये भी क्या है, एक प्रकार का भाषा अर्जन है। इसमें इसे क्या बताया गया है क्या कि आप रो तो हमें पता चलेगा, इसे सिखाया गया है क्या कि आपका आंसू इस ऐसा करने पर ऐसा होगा, या रोएंगे या रोने का हम विधि बताएंगे तभी ये रोएगा क्या, नहीं। ये क्या है, नेचुरल वे पे अपनी लैंग्वेज को प्रदर्शित कर रहा है। तो ये क्या है आपका भाषा अर्जन हो गया। साउंड के माध्यम से, क्राइंग के माध्यम से रोकर अपने भाषा को प्रदर्शित कर रहा है। Learning of a language begins right from the moment a child is born. A newborn child listens to the various sounds present in its environment and identifies its source. ठीक, at this stage the child communicates only by crying. वही बात कर रहा है जो मैंने कहा कि इस स्टेज में जब बच्चा जन्म लेता है तो वो सिर्फ किससे कम्युनिकेट करता है, सिर्फ रो कर, क्राइंग करके। तो ये क्या होता है, इस बच्चे का एक तरीका होता है कम्युनिकेट करने का। कुल मिला के कि हमने इसमें बच्चे को सिखाया नहीं है कि आप रो, ठीक है, जैसे मैंने अभी ही कहा कि हम इसमें बच्चे को ट्रेनिंग नहीं दे रहे हैं कि आप इस प्रकार, वो नेचुरल वे पे क्या करता है, रोना प्रारंभ कर देता है। तो यहाँ से इसका भाषा अर्जन की प्रक्रिया शुरू हुई ना, तो ये एक प्रकार था।
अगला हम बात करें क्वीन। अब बच्चा क्या होता है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जब बच्चा लगभग आपके वन और टू मंथ्स का होता है, यहाँ ध्यान दीजिएगा आफ्टर वन और टू मंथ्स ऑफ बर्थ, अपने जन्म के एक और दो मंथ के बाद लगभग a child starts producing the vowel sound. वो वोवल साउंड का क्या करने लगता है, प्रयोग करने लगता है। These sounds are cooing sounds which a child produce to get a response from the people that surround him her. मतलब वो क्या करता है, हल्का हल्का, पहले तो जब बच्चा एकदम छोटा रहता है तो आप लोग सिर्फ रोता है, वो सिर्फ रोता है, लेकिन जब वो थोड़ा बड़ा हो जाता है तो आपको देखेगा वो, ठीक है, हल्का हल्का थोड़ा सा इस वो करेगा, हल्का कुछ आवाज निकालता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, कूं कूं करता रहता है। आप लोग देखते होंगे बच्चे को बोलता हम्म करता रहता है, थोड़ा सा खाएगा तो इस तरह की चीजें करता है। तो ये क्वींग वाली स्टेज है, इसमें ज्यादा ऐसा कुछ बच्चा बोलता नहीं है क्योंकि अभी ये अपने बर्थ से थोड़ा ही बड़ा हुआ है, अपने वन टू वन से टू मंथ में आया है, तो ये ऐसा कुछ स्पष्ट बोलता नहीं है, बस क्वींग क्वींग करता रहता है, इसलिए हम इसे क्वींग स्टेज कहते हैं। ऐसा कुछ साउंड इसका नहीं आता है। अब हम बात करें बैबलिंग। जब बच्चा क्या हो जाता है, लगभग सिक्स मंथ का हो जाता है, ये आप देख सकते हैं सिक्स मंथ का बच्चा है। अब यहाँ पर बच्चा क्या करेगा, between six to ten months a child starts producing more sounds like a माँ। अब बच्चा पहले क्या उसमें क्या करता है, क्वींग टाइप से आवाज आता है उसका, हूं करता रहता है। हम लोग बच्चों को डांटते भी है, क्या दिन भर बोलता रहता है, समझ में तो आता नहीं है। लेकिन अब बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो आ माँ पा हल्का हल्का वर्ड यूज करता है। आप देखते होंगे कि जब बच्चा छोटा होता है तो सबसे पहले माँ नहीं बोलता है, मैंने पिछली कक्षा में बताया था, पहले आ ही बोलता है क्योंकि उसका कंठ इतना डेवलप ही नहीं हुआ रहता। तो वो क्या बोलता है, आ पा माँ कुछ भी थोड़ा थोड़ा वर्ड को बोलता है, एकदम सेंटेंस नहीं बोलता है, एक एक छोटा छोटा वर्ड को बोलता है वो। तो ये वो स्टेज होती है आपकी बैबलिंग की। बैबलिंग से कैसे सवाल बनेंगे हम ये भी देखेंगे, ठीक। आगे देखते हैं वन वर्ड स्टेज। अब इसमें क्या करेगा बच्चा, स्पष्ट रूप से शब्दों का प्रयोग करने लगेगा। बिटवीन टेन टू ट्वेल्व मंथ्स, अब एक वर्ड नहीं, अब ये थोड़ा सा स्पष्ट रूप से चीजों को बोलेगा। देखिएगा, between ten to twelve months a child speaks his her first meaningful word. अब जब वो वर्ड का यूज करेगा तो उसके पीछे क्या होगा, मीनिंग होगा, समझ में आने लगेगा। तो ये क्या होता है, बच्चा बड़ा हो चुका है, लगभग दस से बारह मंथ, मतलब आपका लगभग एक साल का बच्चा हो चुका है। In this stage a child develops a vocabulary of ten twelve words. अब वो क्या करने लग गया है, थोड़ा सा बोलने लग गया है, भूख लगी है या खाना खाना है, इस तरह का एकदम नहीं बोलेगा, अपनी तुतली भाषा में बोलता है वो, पर वो बोलने लगता है अराउंड वन ईयर। आप लोगों को और अच्छे से समझना है तो आपके आसपास के जो बच्चे होते हैं ना, आप उन्हें ऑब्जर्व करिए, क्योंकि आप childpsychology पढ़ने जा रहे हैं तो आपको थ्योरी से चीजें क्लियर नहीं होंगी। थ्योरी से बस आप समझेंगे कि ठीक है, बच्चे ऐसे होते हैं, लेकिन अगर आपको वास्तविकता को समझना है तो आप अपने बच्चों पर एक्सपेरिमेंट करिए, उन्हें देखिए, उन्हें ऑब्जर्व करिए। अब आप क्या करेंगे, वन वर्ड वाले बच्चों, वन ईयर के बच्चों को देखेंगे तो आप वन वर्ड का कॉन्सेप्ट समझेंगे। आप अगर सिक्स से टेंथ मंथ के बच्चों को देखेंगे तो बैबलिंग वाले चीज़ों को समझेंगे, और बच्चे कुं कुं करते हैं तो आप कुकिंग कुइंग को समझेंगे। तो ये क्या है, आप ज़्यादा चीज़ों को अपने आसपास इन्वायरमेंट में देखेंगे तो और ज़्यादा समझेंगे। आज के लिए इतना ही। कल हम जो भी आपका टॉपिक बचा है उससे संबंधित सवाल को करेंगे। बाकी आपका चाइल्ड साइकोलॉजी में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक था वो कंप्लीट हो चुका है। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।